वो मा जिसने अपनी वसियत में रिखा बेटा नहीं करेगा मेरा अंतिन संसकार कहा जाता है कि एक मा को अपने बच्चों से बेहत प्यार होता है मा अपने बच्चों के लिए दुनिया से लड़ जाती है अकसर गलती होने पर भी उसे अपना बच्चा निर्दोश ही लगता है आपको भी अपनी मा से बेहत मुहपत होगी लेकिन एक मा ऐसी भी थी जिसने अपनी वसियत में लिख दिया कि उनकी मौत के बाद उसका एकलोता बेटा उसके अंतिम संसकार में शामिल नहीं होगा और ना ही वो उसकी चिता को आग लगाएगा हाला कि उनकी मौत के बाद उनके बेटे ने ही सभी संसकार संपन किये हम बात कर रहे हैं मा विजे राजे सिंधिया की और बेटा माधव राव सिंधिया की आज राजमाता विजे राज सिंधिया की जनती है और राजमाता हर भारती जनता पार्टी के कारेकर्टा के लिए बेहद ही सम्मानित स्थान रखती है आखिर हो भी क्यों नहीं क्योंकि उन्होंने बीजिपी की स्थापना में बेहद एहम भूमिका निभाई थी और सबसे ज्यादा आर्थिक मदद की थी माना जाता है कि गॉलियराज खराणी की राजमाता वीजै राजस सिंधिया और उनके एक मात्र पुत्र और कॉंग्रिस नेता रहे माधाव राव सिंधिया के बीच संबन्ध बेहद खराब थे उनकी संबंध इतने खराब थे कि 1985 में अपने हाथ से लिखी वसीयत में उन्होंने माधवराव सिंधिया को अंतिम संसकार में शामिल होने से भी इनकार कर दिया था दोनों के बीच में जबर्दस राजनीतिक प्रतिवद्विन्त थी मा विजय राजे जहां पहले जन्संग में तो बाद में उसके बदले हुए स्वरूप बीजेपी में थी तो बेटा माधवराव सिंधिया कॉंगरिस के कारिक करता थी हालकि विजय राजे पहले खुद भी कॉंगरिस में थी लेकिन इंदेरा गांधी दुवारा राजखरानों के प्रीवी पर्स खत्म कर देने के बाद दोनों के बीच ठन गई और विजे राज जनसंग में शामिल हो गई थी अगर प्रीवी पर्स की बात करें तो राज भत्ता निची कोश प्रीवी पर्स किसी सम्वेधानिक या लोकतांत्रिक राज तंत्र में राज जी के स्वाइत शासक एवं राज परिवार को मिलने वाले विशेस थन राशी को कहा जाता है विजे राज सिंधिया और माधवराव सिंधिया की बीच कैसे रिष्टे थे इसका अंदाजा इसी से लगाये जा सकता है कि मार राज माता ने कुवालियर के चैव विलास पैलेस में रहने के लिए माधवराव सिंधिया से किराया भी मांग लिया विजे राजे से माधवराव सिंधिया से एक रुपे साल का किराया मांगा था इसके अलावा जब एमर्जंसी के दोरान विजे राजे को पुलिस ने गिरफतार किया तब उन्होंने आरोप लगाया था कि उनके बेटे माधवराव ने ही गिरफतार करवाया है राजमाता का साल 2001 में निधन हो गया था 6 अप्रेल 1980 को देश की राजनीती में बड़ी हल चल थी इसी दिन देश को एक नई पार्टी मिलने जा रही थी ये पार्टी वही है जो मौजूदा समय में देश की सरकार चला रही है जी हाँ ये पार्टी है भार्दिय जनता पार्टी इसकी स्थापना जनसंग से अलग हुए कुछ लोगों ने की थी लेकिन इनके आगे एक सबसे बड़ी आर्थिक दिकत थी किसी भी राजनीतिक दल को चलाने के लिए बड़े मात्र में पैसे चाहिए होता है तब उस समय आर्थिक रूप से राजमाता विजे राजे सिंधिया ने बीजेपी की स्थापना में मदद की और उन्हें पार्टी का राश्रियो पाध्यक्ष बनाये गया था पार्टी के अध्यक्ष के रूप में अटल बिहारी वाजपई को चुना किया और लालकृष आडवानी, सिकंदर बक्त और सूरज भान को महसचीव बनाये गया था